नमस्कार आप सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ आज मैं आप सबके सामने मकर संक्रांति के महत्व को साझा करने जा रही हूँ। पर्व अनुष्ठान भारत की प्राचीन उज्जवल संस्कृति के आधार स्तंभ हैं। हमारे मनीषियों ने इन त्योहार को विशेष रूप से ऊर्जा एवं दिव्यता का संचार करने वाला बताया है। हमारे शास्त्रों में सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन इन दो मार्गों का विशेष रूप से उल्लेख मिलता है। उत्तरायण मार्ग को सकारात्मकता एवं आध्यात्मिक ज्ञान रूपी प्रकाश का प्रतीक माना गया है और दक्षिणायन मार्ग को नकारात्मकता का प्रतीक माना गया है। मकर संक्रांति के मंगल पर्व से सूर्य उत्तरायण में प्रवेश करता है। संक्रांति से अभिप्राय है परिवर्तन, अर्थात इस दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है। हमारे आध्यात्मिक ग्रंथों में उत्तरायण को नव स्फूर्ति, प्रकाश और ज्ञान के साथ जोड़ा गया है। यह दिव्य शक्तियों एवं सात्विक प्रवृत्तियों को जगाने की उत्तम बेला है। उत्तरायण के प्रारंभ होने से इस भूलोक पर भी आध्यात्मिक शक्तियों का समावेश हो जाता है। इस पावन बेला में जो अपने शरीर का त्याग करते हैं, वो दिव्य लोक को प्राप्त होते हैं। महाभारत के महान नायक भीष्म पितामह शरीर के क्षत विक्षत होने के बावजूद भी मृत्युशैया पर लेटकर शरीर त्यागने के लिए सूर्य के उत्तरायण प्रवेश का इंतज़ार करते रहे। सूर्य के उत्तरायण की ओर जाने से प्रकृति में भी परिवर्तन होता है। इस दिन से ही सूर्य उत्तरी गोलार्ध में आना शुरू होता है, जिसके फलस्वरूप रातें छोटी और दिन बड़े होने लगते हैं। इस घटना को हमारे मनीषियों ने आध्यात्मिक शब्दावली में समझाते हुए कहा है कि यह उत्तरायण अंधकार से प्रकाश की वृद्धि की ओर प्रेरित करता है। प्रकाश ज्ञान का प्रतीक है और अंधकार अज्ञान का। समस्त जीवधारियाँ प्रकाश चाहते हैं। भौतिक प्रकाश एवं आध्यात्मिक प्रकाश से ही प्राणियों में नई ऊर्जा का संचार होता है। प्रकाश अधिक होने से प्राणियों में चेतना एवं कार्य शक्ति में वृद्धि होती है। धन्यवाद। आशा करती हूँ मेरी जानकारी आप सभी को अच्छी लगी होगी।